हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट algebraic Identity को डिस्कस करेंगे और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो आज हम जो आइडेंटिटी करने जा रहे हैं वो होती है a plus B plus C का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये आइडेंटिटी के बारे में पढ़ेंगे और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं। तो हमारे पास जो आइडेंटिटी होती है a plus B plus C का होल स्क्वायर की, वो क्या होती है? ये होता है हमारा a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A के इक्वल। ठीक है, तो ये वाला जो है a plus B plus C का होल स्क्वायर वो हमारा इसके इक्वल होता है। अब हम देखते हैं कि इस आइडेंटिटी को अप्लाई करके किस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पर तीन क्वेश्चन दे रखे हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट हमारे पास है four A minus B plus two C का होल स्क्वायर। ठीक है, तो आइडेंटिटी हम यहाँ पर एक बार लिख लेते हैं। तो a plus B plus C का जो होल स्क्वायर है वो होता है a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A के इक्वल। ठीक है, तो हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या दे रखा है, वो है four A minus B plus two C का होल स्क्वायर, ये दे रखा है। ठीक है, तो यहाँ पर ए की जगह फोर ए दे रखा है, बी की जगह बी है, माइनस बी है और सी की जगह हमारे पास टू सी है। तो यहाँ पर अगर मैं लिखना चाहूँ तो इस तरीके से लिख लेता हूँ ताकि आपको याद रहे। तो ए की जगह जो दे रखा है यहाँ पर आइडेंटिटी में वो दे रखा है फोर ए, बी की जगह हमारे पास माइनस बी दे रखा है और सी की जगह हमारे पास टू सी दे रखा है। ठीक है, तो आइडेंटिटी अप्लाई कर देते हैं। तो पहला हमारा ए स्क्वायर है, मतलब कि फोर ए का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस बी का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर, सी की जगह टू सी दे रखा है तो टू सी का स्क्वायर। अब नेक्स्ट हमें टू ए बी, तो टू तो सेम रहेगा, ए की जगह हमारे पास फोर ए है और बी की जगह हमारे पास माइनस का बी है, प्लस टू बी सी है नेक्स्ट टर्म, तो टू का टू, बी हमारा माइनस बी रहेगा। आपको साइन का याद रखना है, जो साइन यहाँ होगा उसके साथ वही साइन आपको लेना है। ठीक है, इंटू सी, टू सी आ गया, प्लस लास्ट हमारे पास टू सी है, तो टू सी हमारा टू सी हो गया और ए हमारा फोर ए हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं।
तो फोर ए का होल स्क्वायर तो चार का स्क्वायर जो है वो होता है सोलह और ए का स्क्वायर ए स्क्वायर रहेगा। अब माइनस बी का स्क्वायर करेंगे तो प्लस का ही बी आएगा, ठीक है, तो प्लस का बी स्क्वायर हो गया। टू सी का स्क्वायर तो ये हो जाएगा प्लस फोर सी स्क्वायर। अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो देखिए यहाँ पर नंबर जो है टू और फोर है तो टू फोर ज़ा एट, और साइन देखना यहाँ पर एक ही माइनस का साइन है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो एट ए बी। अगर आपको यहाँ दो माइनस दिखते तो वो प्लस हो जाते, तो यहाँ पर भी करेंगे दो को दो से किया चार और एक ही माइनस है तो ये भी माइनस आएगा फोर बी सी। और लास्ट में जो दे रखा है two into two four, four four ज़ा सिक्सटीन, तो प्लस का सिक्सटीन सी ए, तो ये होगा इसका एग्जैक्ट आंसर, ठीक है। तो four A minus B plus two C का होल स्क्वायर जो है अगर इसको ओपन करेंगे तो हमारा इसके इक्वल आएगा। अब इसी तरीके से हम सेकंड वाला पार्ट देखते हैं। तो सेकंड वाला जो पार्ट है यहाँ पर जो है three A minus five B minus C का होल स्क्वायर है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ लिखूँ तो ए की जगह हमारे पास थ्री ए हो गया है, बी की जगह माइनस फाइव बी और सी की जगह जो है माइनस सी। आइडेंटिटी हमारे पास होती है A plus B plus C का होल स्क्वायर इक्वल होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A के, ठीक है। तो अब इसको लिख लेते हैं। हमारे पास जो है सेकंड पार्ट है इसका three A minus five B minus C का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो लिख सकता हूँ थ्री ए का स्क्वायर प्लस माइनस का फाइव बी है तो इसका स्क्वायर प्लस माइनस का सी का स्क्वायर प्लस नेक्स्ट हमारा टू ए बी है तो टू ए हमारा थ्री ए हो गया, बी हमारा माइनस का फाइव बी हो गया, प्लस नेक्स्ट है to B C, to be हमारा माइनस का फाइव बी है और सी हमारा माइनस का सी है, प्लस टू सी ए है तो सी हमारा तो माइनस का सी है और ए हमारे पास है थ्री ए। तो इसको सॉल्व करते हैं। थ्री ए का स्क्वायर करेंगे तो nine A square minus five का स्क्वायर करा तो पच्चीस ही आएगा, तो पच्चीस बी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर हो गया। अब इन्हें मल्टीप्लाई करते हैं तो दो तीन छः, छः पंजे तीस और साइन आएगा माइनस का क्योंकि एक ही बार माइनस है तो तीस ए बी। अब नेक्स्ट वाली टर्म को करते हैं, दो पंजे दस और दो माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा तो प्लस का आएगा दस बी सी। लास्ट वाले टर्म को करेंगे दो तीन छः माइनस का सिक्स सी ए। तो ये आ गया हमारा इसका आंसर, ठीक है। तो अब थर्ड वाला पार्ट भी देख लेते हैं। तो अब थर्ड वाला पार्ट देखते हैं। तो थर्ड पार्ट हमारे पास है minus x plus two y minus three z का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ए की जगह हमारे पास यहाँ पर माइनस एक्स हो गया है, बी की जगह टू वाई और सी की जगह माइनस का थ्री जेड। तो आइडेंटिटी हमारे पास ये है, तो इसमें हम पुट कर देते हैं। तो पहले यहाँ लिख देते हैं minus x plus two y minus का थ्री जेड का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम ये आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे तो पहले हमारे पास क्या आएगा, माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस टू वाई का स्क्वायर प्लस माइनस का थ्री जेड का स्क्वायर। अब प्लस नेक्स्ट हमारा टू ए बी, तो टू ए हमारा माइनस एक्स है, बी हमारा टू वाई है, प्लस टू बी सी है तो बी हमारा टू वाई, सी हमारा माइनस का three z, plus two c a, two c हमारा माइनस का थ्री जेड और ए हमारा है माइनस का एक्स। अब यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं, माइनस एक्स का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर ही आएगा, टू का स्क्वायर फोर हो गया, वाई का square y, plus minus three का करेंगे तो नाइन जेड का स्क्वायर। अब यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे टू टू ज़ा फोर, एक माइनस है तो माइनस का फोर एक्स वाई। अब इसको करेंगे दो दूनी चार तीन बारह, तो माइनस का बारह वाई जेड, और लास्ट वाले में करेंगे तो छः प्लस का तो प्लस का सिक्स जेड एक्स, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस आइडेंटिटी को अप्लाई करके सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.